सी वन थर्टी क्रैश हो चुका था। मैंने कप्तान को कहा, सीधे रावलपिंडी चलो। सामने धुआं नजर आ रहा था। अगले ही लम्हे हमारा तैयारा इसके नज़दीक पहुंच चुका था। वहां एक हेलीकॉप्टर भी उतर रहा था। हेलीकॉप्टर के पायलट से राब्ता किया तो उसने बताया कि pakistan वन सी वन थर्टी क्रैश हो गया है और कोई नजर नहीं आ रहा। इस किस्म के हालात में मुझे अहम फैसला करना था। अगर मैं जाए हादसा पर पहुंच भी जाता तो कुछ कर नहीं सकता था। इसीलिए मैंने पायलट को कहा कि सीधे रावलपिंडी चलो। ये कहना है जनरल असलम बेग का, जो इस जाए हादसा का फिजाई मुआयना कर रहे थे, जहां कुछ देर पहले वो सी वन थर्टी तैयारा गिर कर तबाह हुआ था, जिसमें दीगर अफराद के हमरा सदर pakistan जनरल ज़िया उल हक भी सवार थे। अपनी सवाने हयात इक़्तिदार की मजबूरियां में जनरल असलम बेग ने हादसे के रोज़ और उसके पहले की तफसीलात बयान की हैं। ज़ियाउल हक की हलाकत के बाद जनरल असलम बेग फ़ौज के सरबराह बने थे। जनरल असलम बेग इस हादसे के वक्त वाइस चीफ ऑफ स्टाफ थे। सत्रह अगस्त उन्नीस सौ अट्ठासी को बहावलपुर के करीब पेश आने वाले इस मुबैना फ़िज़ाई हादसे में सदर general Zia ul Haq, chairman joint chiefs of staff committee general Akhtar Rahman, अमरीकी सफ़ीर आर्नल्ड लुइस राफेल समेत तीस के करीब अफराद हलाक हो गए थे। असलम बेग लिखते हैं कि सन उन्नीस सौ अट्ठासी में अल खालिद टैंक का प्रोटोटाइप चीन और pakistan की मुश्तरका कोशिशों से मुकम्मल हो रहा था, जिसके साथ ट्रायल के लिए अमरीका का एम वन अब्राहम टैंक pakistan लाने की तैयारियां थीं। सीनियर अफसरान और ख़ुद जनरल ज़िया को यकीन नहीं था कि हम कोई ऐसा टैंक बना सकेंगे जो दौर हाजिर के जंगी तकाज़ों के मुताबिक हो। एम वन अब्राहम टैंक की लाबी बड़ी मजबूत थी और सही भी था कि इस वक्त state of the art technology के हवाले से ये एक बेहतरीन टैंक था। वो लिखते हैं कि इसी दौरानिए में india ने भी टैंक बनाने की कोशिश की, लेकिन उनकी सारी कोशिशें नाकाम साबित हुईं और जब उन नाकामियों का बगौर जायज़ा लिया गया तो पता चला कि वो india टैंक और इसमें नस्ब तमाम सिस्टम्स को खुद बनाने की कोशिश करते रहे थे। अल खालिद टैंक से कबल pakistan टैंक के बैरूनी ढांचे और ट्रैक वगैरह टी उनसठ टैंक के प्रोग्राम के तहत बना रहा था। बाकी निज़ाम pakistan ने जर्मनी और यूरोप से लिए। ये तमाम टेक्नोलॉजी बाजार में बिकती थी, लेकिन असल कमाल पाकिस्तानी और चीनी माहिरीन का था, जिन्होंने जोड़ तोड़ करके एक बेहतरीन टैंक तैयार किया और इसमें वो तमाम अवामिल शामिल कर दिए जो हमारी ज़रूरत थी। हमारी हिकमत अमली कामयाब हुई। अल खालिद टैंक के तीन नमूने तैयार हुए और हतमी टेस्ट के लिए अल खालिद और एम वन टैंक मुल्तान पहुंच गए। अल खालिद और एम वन टैंक की आजमाइश बहावलपुर के करीब वाक़ अटामे वाली फायरिंग रेंज में रखी गई। असलम बेग लिखते हैं कि बहावलपुर जाने के लिए जी एच क्यू ने अहम शख्सियात और मुतल्लिका अफसरान की दो फहरिस्तें तैयार कीं। एक जनरल ज़िया का ग्रुप था और दूसरा chairman joint chiefs of staff committee general Akhtar Abdul Rahman का। दूसरे ग्रुप ने तीन दिन बाद ट्रायल देखना था, जबकि पहला ट्रायल सत्रह अगस्त को था।
इससे एक दिन पहले जनरल अख्तर अब्दुल रहमान मुझे गोल्फ कोर्स में मिले और शिकायत की कि उन्हें पहले ग्रुप में क्यों नहीं रखा। मैंने कहा, उसूल के तहत सब सीनियर अफसरान एक तैयारे में सफ़र नहीं करते, जिस पर वो खामोश हो गए। जनरल असलम बेग मजीद लिखते हैं कि सत्रह अगस्त को जनरल ज़िया उल हक तकरीबन सुबह ग्यारह बजे काफिले के साथ अपने खुसूसी जहाज़ सी वन थर्टी से बहावलपुर पहुंचे। ज़िया उल हक के बहावलपुर पहुंचने से पहले असलम बेग उनके इस्तकबाल के लिए बहावलपुर पहुंच चुके थे। जब ज़ियाउल हक आए तो उनके साथ जनरल अख्तर अब्दुल रहमान, अमरीकी सफ़ीर, उनके मिलिट्री सेक्रेटरी और दीगर मुताल्लिका अफसरान थे। एयरपोर्ट के लाउंज में फ्रेश अप हुए और दो हेलीकॉप्टरों में मेहमानान खुसूसी टामे वाली रेंज की तरफ रवाना हुए। ट्रायल टीम के सरबराह मेजर जनरल महमूद दुरानी अपने साथियों के हमरा वहां मौजूद थे। ट्रायल शुरू हुआ जो तकरीबन एक घंटे तक जारी रहा। अल खालिद टैंक तमाम आजमाइशों में कामयाब हुआ। अमरीकी अब्राहम एम वन टैंक सिर्फ चंद एक आजमाइशों में कामयाब हुआ। इसके नतीजे पर सबको हैरत हुई, लेकिन अपनी आंखों से दोनों टैंकों की कारकर्दगी देखने के बाद शक और शुबे की गुंजाइश नहीं रही। असलम बेग के मुताबिक आजमाइशी मश्क देखने के बाद वो तकरीबन डेढ़ बजे बहावलपुर के लिए रवाना हुए और हेड क्वार्टर में तमाम शुरका के लिए खाने का इंतजाम था। ज़ोहर की नमाज पढ़ी। इसके बाद वहां मौजूद बहावलपुर की कुछ शख्सियात के साथ जनरल ज़िया ने मुलाकात की और फिर तकरीबन साढ़े चार बजे वो बहावलपुर एयरपोर्ट के लिए रवाना हुए। मैं जनरल ज़िया के साथ था और उन्हें जहाज़ तक छोड़ने आया। सब लोग जहाज़ में बैठ चुके थे। जहाज़ में दाखिल होते हुए उन्होंने कहा कि आप भी आ रहे हैं, आइए, मगर आपका तो अपना जहाज़ है। जी हाँ, मैं अपने जहाज़ से आऊंगा, अल्लाह हाफिज। उन ज़ियाउल हक का जहाज़ टेक ऑफ हुआ। इसके बाद में भी रवाना हुआ। असलम बेग लिखते हैं कि अभी कोई दस मिनट हुए थे कि उनके पायलट कर्नल मिनहाज ने परेशानी के आलम में बताया, सर इस्लामाबाद कंट्रोल का pakistan वन से राब्ता नहीं हो रहा है, मैं भी कोशिश कर रहा हूं लेकिन कोई रिस्पांस नहीं है। सब दुआएं पढ़ने लगे। पायलट ने बताया, सामने धुआं नजर आ रहा है और दूसरे लम्हे हमारा जहाज इसके नजदीक पहुंच चुका था। एक हेलीकॉप्टर भी उतर रहा था जो मुल्तान जा रहा था। हमारा जहाज ऊपर चक्कर लगाता रहा। हेलीकॉप्टर के पायलट से राब्ता किया किया उन्होंने बताया कि सी एक सौ तीस क्रैश हो गया है, आग लगी हुई है, कोई नजर नहीं आ रहा। असलम बेग बताते हैं कि जी एच क्यू राब्ता किया तो वहां हालात पुरसुकून थे। हुक्म दिया फॉर्मेशंस को रीड अलर्ट कर दो और अगले हुक्म का इंतजार करो। मेरे साथ जहाज में बैठे हुए ऑफिसर्स मेरी तरफ देख रहे थे और मैं गहरी सोच में डूबा हुआ था। मुझे फैसला करना था कि इक्तिदार अपने हाथ में लेना है या इसे देना है जिसकी अमानत है।
जहन में वालिद की नसीहतें चल रही थी कि हकदार को इसका हक दें, क्योंकि उन्नीस सौ पचासी के बाद उन्नीस सौ अट्ठासी में भी मैंने जनरल ज़िया उल हक को मशवरा दिया था कि इलेक्शन कराएं और इक़्तिदार अवाम को सौंप दें। अब जब हालात ने मुझे इस मकाम पर लाकर खड़ा किया था और मुझे खुद फैसला करना था तो दिए गए मशवरों के बरक्स फैसला करना मुश्किल था। मैंने फैसला किया कि इक़्तिदार अवाम की अमानत है, उन्हीं को दिया जाएगा। जी एच क्यू पहुंचने से पहले मैंने chief of naval staff admiral Saad Ahmad Khan और chief of air staff air chief marshal Hakeem Allah को पैगाम दिया कि वो फ़ौरन जी एच क्यू पहुंची। Director general I S I lieutenant general Hamid Gill और जज एडवोकेट जनरल ब्रिगेडियर अजीज़ अहमद खान को भी बुला भेजा। आधे घंटे के अंदर चारों पहुंच गए। मैंने सारी सूरत हाल उन्हें बताई और मशवरा का तालिब हुआ। सभी ने वही मशवरा दिया जो मेरे दिल में था। जनरल असलम बेग का दावा है कि फौजी क़यादत का यह मुत्तफ़िका फ़ैसला था कि आइन के मुताबिक चेयरमैन सीनेट गुलाम इसहाक खान को बुलाया जाए और इक़्तिदार की जिम्मेदारियां उनको सौंपी जाएं। गुलाम इसहाक खान पहुंचे तो उन्हें कहा गया कि ज़रूरी इंतजामात करने के बाद नब्बे दिनों के अंदर इक़्तिदार अवाम के नुमाइंदों को सौंप दिया जाए, अब के इस काम में तआवुन हासिल होगा। दस बजे तक सदर गुलाम इसहाक खान ने कौमी नशरियाती राब्ते पर कौम से खिताब किया। जनरल ज़िया के इंतकाल के तीन घंटों के अंदर आइन बहाल हो चुका था। इंतकाल इक़्तिदार की कार्रवाई का आगाज़ हुआ जिसे नब्बे दिनों में मुकम्मल होना था। ये अफवाज pakistan का फैसला था। जनरल असलम बेग लिखते हैं कि रावलपिंडी पहुंचकर सबसे पहले मैंने lieutenant general Mohammad Shafiq corps commander Bahawalpur से राब्ता किया। उन्होंने बताया कि हलाक होने वालों की शनाख्त मुश्किल है। जनरल ज़िया की कुछ बाकियात मिली हैं जिन्हें हम जमा कर रहे हैं ताकि उनकी मैयत को तैयार किया जाए। यहाँ सी एम एच के डॉक्टरों की टीम मौजूद है जो पोस्टमार्टम के लिए आज़ा इकट्ठे कर रही है। जनरल ज़िया की मैयत दूसरे दिन रावलपिंडी पहुंची। दूसरे दिन मैंने जनरल शफीक से तफसील से बात की। मैंने पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुतालिक पूछा तो उन्होंने बताया कि सी एम एच से रिपोर्ट का इंतज़ार है। चंद दिनों बाद रिपोर्ट मिली तो इसमें किसी किस्म के केमिकल की निशानदेही नहीं हुई और चंद हफ्तों बाद जब अमरीका से रिपोर्ट आई तो इसमें भी किसी किस्म की आलाइश नहीं पाई गई। अलबत्ता आधे से ज़्यादा जिस्मों के टुकड़े उन्होंने वापस कर दिए थे जो अमरीकियों के नहीं थे। असलम बेग के बकौल हादसे के दूसरे दिन डीजी मिलिट्री इंटेलिजेंस को हिदायत दी कि इंक्वायरी करें और तजावीज़ पेश करें। सदर गुलाम इसहाक खान से बात की ज्वाइंट इंक्वायरी का हुक्म जारी करें और साथ ही डीजी I S I को हुक्म दिया कि वो अपनी रिपोर्ट अलग तैयार करें। pakistan एयरफोर्स ने पहले ही अपनी इंक्वायरी कमेटी मुतहर्रिक कर दी थी जिसने जाए हादसा पर पहुंचकर अपना काम शुरू कर दिया था। इन तमाम रिपोर्टों की तफसील तीन हफ्तों के अंदर हुकूमत को मिल चुकी थी थी कि इसके बाद हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी थी कि अगले इकदामात का हुक्मनामा जारी करती।
जनरल असलम बेग का कहना है कि सी वन थर्टी तैयारा जो सदर ममलकत के लिए खुसूसी जहाज़ होता है, इसकी जिम्मेदारी pakistan एयरफोर्स की होती है। इसके नज़दीक किसी और को जाने की इजाज़त नहीं होती। जो सामान भी जहाज़ में रखा जाता है इसकी तलाशी होती है। जो मुसाफिरों की लिस्ट बनती है वो सदर के ऑफिस की जिम्मेदारी होती है। चार हफ्तों के अंदर अंदर pakistan एयरफोर्स की इंक्वायरी और तीनों दूसरी इंक्वायरियों की तहकीकात के मुताबिक ये बात वाज़ेह हो गई थी कि किसी केमिकल गैस की कोई भी निशानदेही नहीं हो सकी। जब जहाज़ डगमगाने लगा तो अंदर से किसी ने पायलट का नाम लेकर पुकारा था कि क्या हो रहा है, लेकिन पायलट की तरफ से कोई जवाब नहीं मिला, जिससे इस बात की तस्दीक भी हुई कि गालिबन किसी क्रू मेंबर ने यह बात कही हो जिसे मॉनिटरिंग डेस्क ने ना सुना हो। पायलट ने एसओएस भी नहीं मांगा। उन्हीं बातों से शुबा होता है कि शायद इस हादसे के पीछे कोई साजिश थी। वो लिखते हैं कि बेनज़ीर भुट्टो जब वज़ीर आज़म बने तो मैंने उन्हें मशवरा दिया कि वो हादसे की क्रिमिनल इंक्वायरी कराएं ताकि हकायक सामने आ सकें, लेकिन उन्होंने बंदियाल कमीशन बनाया जिसकी रिपोर्ट ये थी कि एक डिक्टेटर का यही अंजाम होता है जिसने उनके वालिद को फांसी दी थी। जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बने तो उनसे भी यही दरख्वास्त की। उन्होंने भी जस्टिस शफी अर्रहमान की सरबराही में एक जुडिशल कमीशन बनाया, वो भी इसके सामने पेश हुए, लेकिन इसने भी इस वाक़ये को हादसा करार दिया। इस तरह अमेरिका और सी वन थर्टी जहाज़ बनाने वाली वाली कंपनी के मुताबिक जहाज़ के अंदर हर एक तकनीकी खराबी के सबब यह हादसा पेश आया है। दोस्तों, ये बीबीसी उर्दू का मजमून था जो जनरल ज़िया उल हक के तैयारा हादसे के तनाजुर में पहले सत्रह अगस्त दो हज़ार इक्कीस और फिर सत्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस को शाये हुआ।